Hello guys, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल Ninja Eaters में। I hope कि आप सब अच्छे होंगे और अपने घर में सेफ होंगे। तो आज मैं आप सभी के साथ शेयर करने जा रही हूँ 11 makeup hacks that every girl should know. तो ये जो 11 मेकअप हैक्स है वो सारी गर्ल्स के लिए और इवन those boys जो मेकअप करते हैं उन लोगों के लिए भी काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल और हेल्पफुल होने वाला है। तो अगर आप जानना चाहते हैं कि वो 11 अमेजिंग मेकअप हैक्स क्या है तो आप वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए।
सो गाइस, सबसे पहला मेकअप हैक ये है कि जब भी आप अपना काजल अप्लाई करते हैं तो आपको सिर्फ और सिर्फ अपने लोअर वाटर लाइन पे अप्लाई नहीं करना है, आपको अपने अपर वाटर लाइन पे भी अप्लाई करना है। अपर वाटर लाइन पे अप्लाई करने से आपके आईज़ थोड़े से शार्प दिखते हैं और थोड़ा सा बड़ा दिखता है। तो यहाँ पे मैंने अपने राइट साइड पे नहीं अप्लाई किया है और लेफ़्ट साइड पे अप्लाई किया है, तो आप डिफरेंस देख सकते हैं, एक साइड कितना शार्प लग रहा है और एक साइड कितना शार्प नहीं लग रहा है। तो गाइस सेकंड हैक ये है कि अगर आपको कोई भी shimmery eye shadow look create करना है तो आप थोड़ा सा कंसीलर किसी भी ट्रांजिशन शेड के ऊपर अप्लाई कर लीजिए। एकदम अपने फिंगर्स के हेल्प से आपको हल्का हल्का सा डैप डैप करना है। Then concealer थोड़ा सा अप्लाई करने के बाद आप अपना कोई भी फेवरेट शिमर शेड ले लीजिए और जहाँ पे आपने कंसीलर अप्लाई किया है वहाँ पे अप्लाई कर लीजिए। थर्ड हैक ये है कि अगर आपका काजल स्मज करता है तो आप कोई भी कॉम्पैक्ट पाउडर ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे मार्लिन का कॉम्पैक्ट पाउडर यूज़ किया है। Then आप उसको अपने काजल के नीचे हल्का डैप डैप करके अप्लाई कर लीजिए। आप चाहें तो अपने फिंगर्स के हेल्प से भी अप्लाई कर सकते हैं। इससे आपका काजल बिल्कुल भी स्मज नहीं होगा और एटलीस्ट सेवन एट आवर्स तक स्टे करेगा बिना स्मज के। क्या आपके साथ कभी ऐसा हुआ है कि आप ब्लश अप्लाई कर रहे हो और वो थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में अप्लाई हो गया हो? अगर हाँ, आपके साथ ऐसा हुआ है तो आप कोई भी कॉम्पैक्ट पाउडर ले लीजिए और जिस एरिया में आपने थोड़ा ज़्यादा अप्लाई किया है वहाँ पे कॉम्पैक्ट पाउडर को अप्लाई कर लीजिए। Then यहाँ पे आप देख सकते हो कि कॉम्पैक्ट पाउडर अप्लाई करने से एकदम से मिट गया है एंड then second time आप अच्छे से ब्लश कर लीजिए।
कभी कभी ऐसा होता है कि जब हम लिपस्टिक अप्लाई करते हैं तो ये हमारे लिप्स के एरिया से हल्का सा बाहर चला जाता है। अगर आपके साथ ऐसा होता है तो आप थोड़ा सा कंसीलर लें और उसे जहाँ पे स्प्रेड हुआ है वहाँ पे अप्लाई कर लें और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपका लिपस्टिक एकदम नॉर्मल हो जाएगा।
तो ये चीज़ आप मेरे साथ रिलेट कर सकते हैं। ऐसा हुआ होगा कि आप जब भी मस्कारा अप्लाई करो वो आपके आई शेडो लुक को ख़राब कर दे। अगर ऐसा हुआ है तो डरने की कोई बात नहीं है। आपने पहले जो भी आई शेडो शेड अप्लाई किया था वही सेम शेड लेके जहाँ पे मस्कारा लगा हुआ है वहाँ पे अप्लाई कर लीजिए। Then आपका आई शेडो लुक जो है वो एकदम पहले की तरह हो जाएगा।
तो ये हैक आपके डेली लाइफ में बहुत काम आने वाला है। आप अपनी लिपस्टिक को अपने चिक्स पे एज अ ब्लश भी अप्लाई कर सकते हैं। जी हाँ, आप थोड़ा सा लिपस्टिक अपने चिक्स पे अप्लाई कर लीजिए और एक फ्लफ़ी ब्रश के हेल्प से ब्लेंड कर लीजिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा नेचुरल ब्लश हमारे चिक्स पे लग रहा है। तो अपने लिप्स को थोड़ा सा बिग और ग्लॉसी दिखाने के लिए आप थोड़ा सा हाइलाइटर अपने लिपस्टिक पे अप्लाई कर लीजिए और अच्छे से ब्लेंड कर लीजिए। इससे आपके लिप्स एकदम ग्लॉसी और बिग दिखेंगे।
तो अगर आपके पास मेकअप रिमूवर नहीं है तो आप सिंपली कोकोनट ऑयल और कॉटन के हेल्प से अपना मेकअप रिमूव कर सकते हैं इजीली।
अपने फाउंडेशन को क्रीमी से मैट बनाने के लिए हमें चाहिए कोई सा भी क्रीम। मैं यहाँ पे नाइट क्रीम यूज़ कर रही हूँ और लूज़ पाउडर। अगर आपके पास लूज़ पाउडर नहीं है तो आप नॉर्मल पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। देन यहाँ पे मैं आपको नॉर्मल फाउंडेशन अप्लाई करके बता रही हूँ। तो ये देखिए कितना क्रीमी है जो ये एक ही बार में अप्लाई हो गया और, और हमने जो फाउंडेशन बनाया है वो थोड़ा सा मैट है। तो डियर, आपको ऐसे ही रिजल्ट्स देखने को नहीं मिलेगा। जब तक आप ब्लेंड नहीं करेंगे तब तक आपको फुल रिजल्ट्स देखने को नहीं मिलेगा। तो आप जब भी अपना फाउंडेशन अप्लाई करें तो हमेशा डैम्प ब्लेंडर अप्लाई करें, यानी कि भीगा ब्लेंडर। इससे आपका फाउंडेशन एकदम से केकी नहीं लगेगा।